2000 की नोट बंद होने की गोशना के बाद घंटो बाद ही राजधानी की असोग नगर थाना इलाके के स्थित योजना भवन के बेस्मेंट में बंद पड़ी अल्मारी से 2000 की नोट की बंडल मिले हैं इसे के साथ एक किलो सोने के बिस्कुट मिला है जिसे पुलिस ने जब्त कर लिया। पुलिस अफसर मौके पर पहुंचे और पुलिस ने ट्रोली सूट केस को खुल कर करेंसी नोटों को गिनकर जप्त किया करीब 2 करोड 31 लाग केस के साथ 1 किलो सोने के बिस्किट भी मिले है योजना महवन में करोडों की नकदी मिलने के बाद शुक्रवार देराथ मुक्य सचिव उसा सरमा पुलिस महानिदेशक उमेश मिस्रा अतरिक्त पुलिस महानिदेशक दिनेस एमन और जेपुर कमिशनर आनन सीरीबास्तवन में सचिवाले में प्रेस कॉणंफेंस करते ही विका हा कि योजना महवन के अलमारि से करोडों की नकदीव एक किलो सोने मिलने की घटना में योजना महवन के विवागों के अधिकारी क्रमचारी सक्त के दायरे में है साथ करमचारियों को हिरासत मिले कर पूस्ताच की जा रही है वही जेपर पुलिस कमिशनर ने पूरे मामले का जल्द खुलासा करने का दावा किया है इस अलमारी में नकदी वसोना ब्रामद हुआ है वहां कहीं महीनों से बंद पड़ी थी बैस्मेट में जहां नकदी मिली वहां आधार UID से जुढ़े करमचारियों का आना जाना था और पुलिस बैस्मेट में अलमारीयों तक एकसस रखने वाले करमचारियों से पूस्तास करेगी ये साथ ही वहोर के बैस्मेंट में जाने वाले के सिसीटी फुटेज भी देखकर चार्च की जा रही है